प्रभु जब मैं आपसे मिलने के लिए आ रही थी, तो मेरी नजर मृत्यू लोक पर पड़ी। सुखी जीवन जी रही थी, प्रभु ये बात मेरी समझ में नहीं आई, इसलिए मेरे मन में तीन प्रश्न बुझने लगे, अब मैं आपसे यह चाहती हूँ, कि आप मेरे तीनों प्रश्नों के उत्तर दे करके मुझे संतुष्ट करने की कृपा करें। मेरा पहला प्रश्न है, कौन सी स्त्री समय से पहले विधवा हो जाती है। मेरा दूसरा प्रश्न है, कौन सी स्त्री को जीवन में कभी सुख नहीं मिलता। और मेरा तीसरा प्रश्न है, कौन सी चीज ऐसी है जो एक पत्नी अपने पती को मांगने से भी नहीं देती। मित्रों, इस प्रकार माता लक्ष्मी के प्रश्नों को सुनकर के भगवान विश्नु कहने लगे। तुम जिन स्त्रियां की बात कर रही हो, उनमें से दो स्त्रियां विधवा होकर अपना दुखी जीवन जी रही है। और वहीं पर एक स्त्री सुहागन होकर के अपने पती के साथ में अपना सुखी जीवन जी रही है। तुम जानना चाहती हो। आखिरकार ऐसा क्यों है तो मैं तुम्हें एक छोटी सी कहानी सुनाता हूं। इस कहानी को बहुत ही ध्यान से सुनना आधी अधूरी कहानी सुनने वालों को आधा अधूरा ही ज्यान प्राप्त होता है। जो जीवन में कभी काम नहीं आता। क्योंकि तुम्हारे तीनों प्रश्णों के उत्तर किसी छोटी सी कहानी में समाए हुए हैं। यदि तुमने ध्यान से सुना, तो तुम्हारी तीनों प्रश्णों के उत्तर तो अवश्य मिलेंगे और तुम्हें संतुष्टी प्राप्त होगी। मता लक्ष्मी कहती, रभू मैं आपकी बात से सहमत हूँ, आप कहानी शुरू करो, मैं कहानी को पूरी मन से सुनूगी और जब तक आप कहानी बोलेंगे, तब तक मेरा मन किसी दूसरे स्थान पर नहीं जाएगा। भगवान विश्णु कहते हैं, हे लक्ष्मी। भगवान विश्णु कूरे थे सुनु करो, महाराज, मुझे पूरा विश्वास है। और पूरे से भी आगे विश्वास है कि मेरी पत्नी पूरी तरह पती वृता है। अब उसी समय पर राजा का महामंत्री कहने लगता है। यदी में तेरी पत्नी का पती वृता धर्म खंडित कर दू तो तुझे क्या सजा मिलनी चाहिए। फिर तो नौकर ने कहा यदी तुम मेरी पत्नी का पती वृता धर्म खंडित कर देते हो तो महाराज मुझे फांसी लगा देना। अब उधर वो राजा का नौकर भी मंत्री से कहता है। यदि महाराज यह मेरी पत्नी का पत्नी वृता धर्म खंडित नहीं कर पाए तो इनको सजा क्या मिलनी चाहिए। तो राजा ने कहा कि मंत्री को भी फांसी की सजा दी जाएगी। फिर भगवान विश्नु कहते हे लक्ष्मी। मंत्री ने स्वीकार कर लिया और नौकर से पूछा कि क्या वस्तू लाओं जिससे तू माने कि मैं तेरी पत्नी का धर्म खंडित करने में सफल हुआ। तो नौकर ने कहा मंत्री यदि तु मेरे घर से जाकर के मेरे विवाह के समय पर मुझे एक पठका मिला था और एक कतार मिली थी वो मेरी पत्नी ने बहुत ही संभाल कर रखी है जो सुहाग की निशानी मानी जाती है। यदि तु पठका और कटार लाकर मुझे दिखा दे तो मैं मान जाऊंगा कि मेरी पत्नी का धर्म तुने पूरी तरह नश्ट कर दिया है। अगरे मेरी शर्त लगी है और फिर उसने उस सर्त के बारे में उसको सारा कुछ बता दिया। फिर वो उस दुटी से कहने लगा। तु कैसे भी करके उस स्त्री से मेरा संपर्क करवा दे। तुझे जितना धन चाहिए मैं उतना धन दूँगा। इस प्रकार मंतरी की बात सुनकर के दुती कहने लगी। भाई तु उस औरत के बारे में बात मत कर। वो औरत पूरी तरह से पतिवरता है। तेरी और थूकेगी भी नहीं, तेरी शकल भी नहीं देखेगी। और उनके परिवार के व्यक्ति खूंखार है। तेरी खाल उतार लेंगे तो मंतरी कहने लगा ठीक है। यदि तु मेरा उससे संपर्क नहीं करवा सकती है तो एक काम कर दे। उसके घर जाकर के पठका और कटार चुरा कर ला दे। और उसकी पत्नी के गुपतांग के पास में यदि कोई चिहन हो तो वो चिन्ह भी मुझे देख करके बता दे। फिर मैं तुझे मुह मांगा इनाम दूंगा। य दे बेटी, मैं तेरी पती की बुआ हूँ, मैं कई बरसों के बाद आई हूँ। फिर उस स्त्री ने कहा, आओ बुआ जी, मैंने आपको पहले कभी देखा नहीं, इसलिए पहचान नहीं पाई। और इस प्रकार उस दुती को उस नौकर की पतिवरता स्त्री ने बहुत बड करने लगी, तो दुती उठकर के उस पतिवरता के कमर मलने लगी। उस पतिवरता स्त्री ने बहुत मना किया, फिर भी वो दुती नहीं मानी, और कहने लगी, मुझे तो बेटी से भी प्यारी लगती हो, तो मना मत करो, काफी दिनों के बाद में मेरी तुम्हारी मुलाकात पहली बार हुई है। अब ऐसा कहकर कि वह दुती मुख पर हात फिराने लगी। फिर आँखों को धोने के बहाने से उस दुती ने उस पतिवरता स्त्री की आँखों पर पानी मार दिया। और उस स्त्री की आँखें बंद हो गई। इस प्रकार गुपतांग के पास में जा से चुराली और वहां से एकदम से भाग गई। और जाकर के दुती ने वो पठका और कटार मंतरी को दे दिये और उस पतिवरता स्त्री के जांग पर तिल की निशानी भी बता दी। फिर वह मंतरी पठका और कटार लेकर के सीधा राजा के दरबार में पहुँचा और राज, मैंने नौकर की पत्नी के साथ में दो दिन बिताए, और यह पठका तथा कटार उसी के हाथों से लेकर आया हूँ। फिर तो राजा ने दरबार लगाया और नौकर को बुलाया, तथा महामंतरी से सभा में पठका और कटार नौकर को दिखाने के लिए कहा। फिर र अगवान विश्णु कहते हैं लक्षमी। फिर तो राजा ने फांसी का दिन 15 दिन के बाद में रख दिया। और कहा कि नौकर को 15 दिन के बाद में फांसी पर चढ़ाया जाएगा। और इस प्रकार से नौकर से उसकी अंतिम इच्छा पूछी। तो नौकर ने कहा कि मैं अपनी पत्नी से अंतिम बार मिलना चाहता हूँ। इस प्रकार राजा ने उस नौकर को आग्या दी कि ठीक है। तुम अपनी पत्नी से मिल सकते हो। फिर नौकर अपने घर गया और अपनी पत्नी से कहा कि आपने मेरे साथ में बहुत बड़ा विश् पर मंत्री से ऐसी शर्ट लगाई थी कि राजा के दर्बार में राजा के सामने मैंने कहा था कि मेरी पतनी का पति वरता धर्म कोई नश्ट कर दे तो मुझे फांसी लगा देना अब मुझे पंद्रह दिन के बाद में फांसी लगा दी जाएगी मेरे साथ विश्वास घाद करके तुमने ठीक नहीं किया उस पति वरता स्त्री ने अपने पती को सारी बात बताई मगर उसे विश्वास नहीं हुआ और वह राजा के दर्बार में पहुँच गया फिर नौकर राजा के दर्बार में पहुँचा तो फिर उसे कैद में डलवा दिया गया अब उधर नौकर की पतिवृता धर्म पत्नी ने परमात्मा को याद किया और अपना भेस बदल करके राजा के दर्बार में गई और राजा से नाच दिखाने की आग्या मांगने लगी क्योंकि वो स्त्री बहुत ही सुन्दर थी और उधर राजा शौकीन होते हैं इसलिए राजा ने आग्या दे दी कि सभी मंत्री संत्री आदी उपस्थित होकर कि इस सुन्दरी का नाच करवाने की पूरी व्यवस्था करें भगवान विश्णु कहते हैं लक्ष्मी भी मांग मांगोगी मैं तुम्हें वही दूँगा फिर उस नौकर की पतिवरता स्त्री ने कहा महराज आपकी सभा में मेरा चोर है जिसने मेरे रुपए लिये थे मगर आज तक वापस नहीं दिये उसे फांसी की सजा दे दीजिए अब राजा ने कहा ठीक है बताओ मेरे दर्बार में तुम्हारा चोर कौन है उसका नाम क्या है मैं उसको फांसी की सजा अवश्य दूँगा भगवान विश्णु कहते फिर उस नौकर की पतिवरता स्त्री ने कहा महाराजा आपका मंतरी मेरा चोर है आप इनको फांसी की सजा अवश्य दे अब उधर जैसे ही मंतरी ने सुना कि ये सुन्दरी मुझे अपना चोर बता रही है तो मंतरी कहने लगा महाराज में कसम खाकर कहता हूँ कि मैंने इसका कभी कुछ नहीं चुराया है मैंने इसे आज तक कभी देखा ही नहीं है तो मैं चोरी कैसे कर सकता हूँ मैंने आज तक इसकी शकल ही नहीं देखी है अब भगवान विश्णु कहते है लक्ष्मी जैसे ही मंत्री ने कहा कि मैंने इस सुंदरी की आज तक शकल ही नहीं देखी है तो वो सुन्दरी कहने लगी महराज ये मंत्री मुझे जानता नहीं है तो आप इससे ये पूछो कि ये पठका और कटार कहां से लाया था मैं उस नौकर की पत्नी हूँ जो आपके यहां पर नौकरी करता है और आप मेरे निर्दोश पती को फांसी चड़ाने वाले हैं अब मैं आपको पूरी दस्ता सुनाती हूँ ये जो आपका मंत्री है इसने मेरे पास में अपनी एक दुती को भेज करके मेरी जांग के तिल का पता लगाया और उसी ने यह पटका और कटार चुराकर के इसको लाकर के दी और आपके मंत्री के द्वारा भेजी गई दुती जब मेरे घर पर आई थी तो उसने मुझसे कहा था कि वो मेरे पती की बुआ है और वह पहली बार आई है इसलिए मैं उसको पहचान नहीं सकी और महराज जिस प्रकार मैंने उस स्त्री को अपने यहां पर बहुत बड़ा सम्मान दिया और अपने घर पर उसके ठहरने की व्यवस्था की और इस प्रकार उस नौकर की पतिवरता स्त्री की बात को सुन करके राजा ने दुती को बुलाया फिर उस दुती ने राजा को सारी सच्चाई बता दी जिससे राजा ने उस नौकर को रिहा कर दिया और मंत्री को फंसी पर चढ़ा दिया भगवान विश्णु कहते हैं हे लक्ष्मी इस प्रकार उस नौकर की पतिवरता स्त्री ने अंत्मे राजा से कहा महराज मैं अपने पति से बहुत प्यार करती हूँ मैं एक चरित्रवान स्त्री हूँ कभी भी मैं अपने पति का नाम तक अपने मुह से नहीं लेती भगवान विश्णु कहते हैं लक्ष्मी मेरी कहानी पूरी होती है अब तुम अपने तीनों प्रशनों के उत्तर सुनो, तुम्हारा पहला प्रशन था, कौन सी स्त्री समय से पहले विधवा हो जाती है, तो जो स्त्रियां अपने पती का नाम लेती है, वो समय से पहले विधवा हो जाती है, क्योंकि पती का नाम लेने से पती की उम्र कम हो जात ऐसे स्त्रियां जो पति का नाम लेती है समय से पहले ही विधवा होकर के एक दुखी जीवन जीती है। बस यही राज की बात है कि तुम जिन तीन सहलीयों की बातें कर रही थी उनमें से दो विधवा थी और एक ये नौकर की पत्नी थी जो पतिवरता स्त्री थी। ये पतिवरता स्त्री कभी भी अपने पति का नाम मुह से नहीं लेती थी और उधर वो दो स्त्रियां जो विधवा होकर जीवन दुखी होकर जी रही है वो हमेशा अपने पति का नाम लेकर ही बुलाती थी जिसकी वजह से उनके पति की उम्र कम हुई और फिर वो दोनों स्त् स्त्री को जीवन में कभी सुख नहीं मिलता है, तो समझ लो जो स्त्रियां अपने पती के बिना अनुमती के किसी तीर्थ स्थान या उत्सव में जाती हैं, उनके जीवन में कभी सुख नहीं आता, ऐसी स्त्रियां जीवन पर दुखी रहती हैं और उन्हें पती का कभी प्रेम नहीं मिलता भगवान विश्णु कहते है लक्षमी तुम्हारा तीसरा प्रश्ण था कि ऐसी कौन सी चीज है जो एक पत्नी अपने पती को मांगने से भी नहीं देती तो समझ लो वह चीज गाली है एक चरितरवान स्त्री कभी अपने पती को गाली नहीं दे सकती और जो जो स् प्रभु वास्तव में जो स्त्री चरित्रवान होती है, वो कभी दुखी जीवन नहीं जीती है, क्योंकि ऐसे घर में लक्षमी का सदावास होता है, और वह घर धन-धान्य से हमेशा भरपूर बना रहता है. एसी स्त्रीयां हमेशा घर को स्वर्ग बना देती हैं. तो दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो, तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करे, वीडियो को लाइक करे. और दोस्तों, सच्ची श्रधा से कॉमेंट में जरूर लिखे, जय श्री प्लीडम.